हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों दिसंबर एक तारीख, दिसंबर एक, पहला दिसंबर बहुत ही बड़ा दिन बन सकता है classic Luna coin, LUNC coin and Babydoge coin के लिए। अब आप सभी ने दोस्तों देख भी लिया होगा, अपडेट आ भी गया होगा, BABYDOGE coin का बर्निंग एक दिसंबर को होने जा रहा है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं BABYDOGE coin, LUNC coin. अब BABYDOGE coin एक दिसंबर को जो बर्निंग होगा, कितना बर्निंग होगा एंड प्राइस प्रेडिक्शन इसका क्या बन सकता है, कितना जीरो किल कर सकता है, क्या एक पैसे को ये जा सकता है अभी दिसंबर एक को, इतना बर्निंग ये सफिशिएंट कर पाएगा, इस बारे में दोस्तों डिटेल में बात करेंगे। और बात करेंगे दोस्तों क्लासिक luna coin की क्या कुछ अपडेट्स है। इन द सेंस दोस्तों क्लासिक luna coin की बात हम पहले कर लेते हैं। क्लासिक luna coin का दोस्तों सिक्स्थ बैच बर्निंग का अनाउंसमेंट यहाँ पर दिसंबर एक तारीख को हो जाएगा, यानी कि दोस्तों जो एक महीने से बाइनांस का प्लेटफॉर्म पे बर्निंग हुआ उसका अनाउंसमेंट आने वाला है। अब उससे पहले करंट कुछ अपडेट के बारे में देख लेते हैं। जैसे कि आप देखोगे क्लासिक luna coin का दोस्तों whole total 28 billion token burnout हो चुका है अब तक, जब से दोस्तों यहाँ पर बर्निंग मैकेनिज्म इंप्लीमेंट हुआ है। अब यहाँ पर चार वीक में दोस्तों बाइनांस ने सबसे ज़्यादा बर्निंग किया है, 90% से ज़्यादा बर्निंग बाइनांस का प्लेटफॉर्म से ही हमें देखने मिला। जैसे कि आप सभी को पता होगा, अभी जो भी सपोर्ट कर रहे हैं नहीं कर रहे उनका बर्निंग में रेशियो का अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो 370 मिलियन के आसपास पर डे यहाँ पर बर्निंग हो रहा है, जो कि दोस्तों इनसफिशिएंट है, जो कि दोस्तों लगभग 700 मिलियन पर डे पहुंच गया था ड्यू टू बाइनांस का बर्निंग। अब ये जो आप रेशियो देख रहे हो 10% यहाँ पर दिख रहा है, ये दोस्तों नियर अबाउट 19% था जब बाइनांस यहाँ पर बर्निंग अनाउंसमेंट कर रहा था। अब मार्केट में दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो बाइनांस ने यहाँ पर डिले कर दिया, जिसके कारण दोस्तों होल ओवर अगर सिचुएशन कॉइन का थोड़ा यहाँ पर डीप देखने मिला, बट अल्टीमेटली बाइनांस की जो ये सिक्स्थ बैच बर्निंग की अनाउंसमेंट होगी, कहीं ना कहीं ये 18 से लेके 25 बिलियन टोकन को बर्नआउट करने जा रहा है। इतना टोकन को अगर बाइनांस फिर से बर्नआउट करता है तो ये जो रेशियो हमें आज दिख रहा है यहाँ पर 370 मिलियन पर डे दिख रहा है, ये दोस्तों लगभग 500 550 से ऊपर चला जाएगा। एंड अगर हम देखेंगे यहाँ पर जो रेशियो दिख रहा है 10%, ये भी फिर से 19-20 के आस आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं बाइनांस बहुत ही वाइटल रोल प्ले कर रहा है, कहीं ना कहीं बाइनांस के ऊपर डिपेंडेबल है। अब प्राइस में क्या इंपैक्ट पड़ सकता है इसको लेके, तो करंट अपडेट की बात करूंगा। Classic Luna coin Indian series में अगर हम देखेंगे 0.013, यानी कि दोस्तों लगभग डेढ़ पैसे का वैल्यूएशन पे है। एंड आप सभी को पता होगा एक अच्छा रैली देता है, बट इस वक्त मार्केट में हमें अच्छा रैली देखना नहीं मिलेगा। अगर बर्निंग 20 से 22 मिलियन तक का होता है तो कहीं ना कहीं ये एक बार फिर से 22 से 24 का जोन पकड़ता हुआ हमें दिख सकता है, क्योंकि हाइप तब बहुत अच्छी बनेगी। अब अब जैसे कि आप सभी ने देखा भी होगा एंड पता भी होगा, बहुत सारे चैनल में अपडेट भी आ गया होगा, दिसंबर एक तारीख को BABYDOGE coin का बर्निंग होने जा रहा है। अब दिसंबर एक को जो बर्निंग होगा क्या सफिशिएंट है या नहीं, उसका ऊपर मैंने डिटेल वीडियो ऑलरेडी चैनल पे प्रेजेंट कर दिया था आपके लिए कि कितना बर्निंग हो सकता है। बट यहाँ पर BABYDOGE coin का जो बर्निंग को लेके कहीं ना कहीं डेवलपर टीम एंड कहीं ना कहीं BABYDOGE coin के कम्युनिटी चाहते हैं कि एक हाइप बने एंड लोग इसको अभी बाय करना चालू करें ताकि प्राइस में एक इम्पैक्ट दिखे। अब करंट मार्केट की अगर मैं देखूंगा तो BABYDOGE coin का आज का अपडेट की प्राइस आप देख सकते हो नियर अबाउट 7093 इंडियन सीरीज में आप देख सकते हो, ठीक है। तो कम से कम भी अभी जो इसका मूवमेंट हमें देखने मिल सकता है, एक जीरो को ये इजीली हिट कर जाएगा। ये जो आप 9 देख रहे हो यहाँ पर आ, जीरो लग के ये 1 पे आ जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है अगर हाइप अच्छी तरीके से बना एंड सिर्फ और सिर्फ 10% इसका आ, प्राइस में हमें ग्रोथ अगर देखने मिला। बट एग्जैक्टली अगर हम सोचेंगे कि कितना दूर तक जा सकता है, क्या एक पैसे को रीच कर सकता है, इतना बर्निंग अभी सफिशियंट है। अब अब सोचो करंट टाइम में अगर मैं बात करूंगा, जैसे कि एक पैसे को जाने के लिए इसको लगभग चाहिए होगा दोस्तों छः जीरो किल करना पड़ेगा। एक जीरो को इजीली किल कर जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। एक जीरो को किल करने से मार्केट कैप पे भी ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि अभी ये 93 का जोन पकड़ा हुआ है, एक जीरो एट करेगा तो ये 100 का जोन में जाएगा, तो प्राइस में ज़्यादा इंपैक्ट नहीं, सिर्फ और सिर्फ 10% का इंपैक्ट दिखेगा, ठीक है। इस चीज़ को आप समझना है, एक जीरो इन द सेंस नहीं है कि आपको यहाँ पर टेन एक्स मिलेगा। अब यहाँ पर बात रही दोस्तों एक पैसा जाने को, तो एक पैसा जाने के लिए नियर अबाउट दोस्तों उसको छः जीरो किल करना पड़ेगा। छः जीरो किल करना इट इज इम्पॉसिबल, चार जीरो किल करना इट इज इम्पॉसिबल, तीन जीरो किल करना इट इज इम्पॉसिबल, और करंट टाइम पे दोस्तों दो जीरो किल करना भी इट इज इम्पॉसिबल। आज के टाइम पे जो BABYDOGE coin का सप्लाई है ये दोस्तों पॉसिबिलिटीज में नहीं है। अगर BABYDOGE coin आज के टाइम पे करंट टाइम में अपना 99% को सप्लाई को burn आउट कर दे, जैसे कि आप देख सकते हो अकॉर्डिंग टू दोस्तों अगर हम देखेंगे कॉइन की को वन फिफ्टी नाइन क्वाड्रिलियन का सप्लाई है, वेराज अगर हम बात करेंगे कॉइन मार्केट कैप की तो नियर अबाउट 115 क्वाड्रिलियन का सप्लाई है। अब 115 क्वाड्रिलियन को अगर हम 99% भी बर्नआउट कर दे तब भी यहाँ पर दोस्तों एक क्वाड्रिलियन से ज़्यादा बच जाता है। एंड ये क्वाड्रिलियन का अगर हम सोचेंगे एक पैसे का वैल्यूएशन पे भी जाता है तो आप समझ सकते हो कितना लेवल का मार्केट कैप चाहिए, जो कि दोस्तों अचीव करना बहुत ही मुश्किल है। तो करंट टाइम में प्राइस प्रेडिक्शन बनता है कि नहीं, अब मार्केट का कंडीशन के हिसाब से बनता नहीं है, बट हाइप आती है हाइप जाता है। हाइप आने से दोस्तों ऑब्वियसली कॉइन पे ग्रोथ दिखेगा। तो यहाँ पर मैं आपको कह दूं कि ये जो कॉइन है एक जीरो को एट करके ये हंड्रेड का सीरीज को जा सकता है, जो अगर हाइप बनी एंड उससे थोड़ा एक आध दस पाँच परसेंट ज़्यादा बढ़ सकता है, उससे ऊपर नहीं जाने वाला। एंड LUNC coin की करंट अपडेट की बात करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हो LUNC coin दोस्तों लास्ट अगर हम 24 आवर की कैलकुलेट करेंगे एंड सेवन डेज की कैलकुलेट करेंगे तो ग्रीन जोन पे है एंड 16 का ऊपर है। एंड जैसे हम सभी को पता होगा कि ये हमने बहुत सारे वीडियोस में बात भी किया है कि इस प्राइस जोन में बिटकॉइन अगर इस प्राइस जोन में ट्रैवल करता है तो इसका जो है सपोर्ट, इसका सपोर्ट जोन ये 16 तक बन सकता है। अगर बिटकॉइन इससे नीचे गया तो इससे भी नीचे जा सकता है, बट बिटकॉइन एक सपोर्ट जोन पे है, लगभग 16,000, 16,200, 16,500, 16,600 के आसपास घूम रहा है, तो इसका भी दोस्तों प्राइस इस मोमेंट पे बढ़ेगा। बट अल्टीमेटली जैसे कि मैंने आपको बात किया है कि अगर बाइनांस के अनाउंसमेंट यहाँ पर 20 से 22 बिलियन टोकन का बर्नआउट आ जाता है तो फिर से ये 24 से लेकर 22 से लेकर 24 को आपको ट्रेड करता हुआ दिखेगा।